जय हिंद, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल stand BPSC में। मैं फिर से एक बार आप लोगों के बीच एक नया अपडेट लेकर आया हूँ, चूँकि अब तीन से चार दिनों की बात है और इस तीन से चार दिनों के बाद आपके पास जो जजमेंट आने वाला है वो क्लियर हो जाएगा। ठीक, उससे पहले कुछ अपडेट है मेरे पास, चूँकि बहुत लोगों को डाउट है कि इस कोर्ट के दौरान जो बहस हुआ था, उस बहस में जो एविडेंस था, उस एविडेंस के मुताबिक कुछ आपके पास फैक्ट है और उस फैक्ट पर हम बात करेंगे। सभी को मालूम है कि दोनों पार्टी कोर्ट में पहुंची थी, पेटिशनर और पेटिशनर को प्ले प्लेंटिफ बोल सकते हैं और जो और थे एक उनको डिफेंड, चूँकि यह सिविल केस है, दोनों ने अपने अपने आर्गूमेंट रखे, आर्गूमेंट प्रोड्यूस किए। चूँकि सारी दलीलें कोर्ट ने सुन चुकी है, इसलिए कोर्ट ने इस केस को रिजर्व कर लिया है। चूँकि दोनों पार्टियों ने अपने अपने एविडेंस रखे अपने अपने केस को मजबूत रखने के लिए, चूँकि उस दौरान जो भी बहस हुए थे उस बहस को जज के जो स्टेनो हुए होते हैं उस केस को जितने भी बहस हुए उस बहस को उन्होंने क्या किया, लिखित यानी टाइप करते गए, ठीक, टाइप करते गए और कोर्ट ने दोनों पार्टियों के एविडेंस ले लिए और कहा कि अदालत अपना जजमेंट सुनाएगी। अदालत कब फैसला सुनाएगी? नेक्स्ट हियरिंग पे। और नेक्स्ट हियरिंग पे दोनों पार्टियों का बहस नहीं होगा, उस डेट पे सिर्फ जज साहब क्या करेंगे, फैसला सुनाएंगे और उस दौरान जजमेंट की कॉपी जो होगी वो लिखित रूप से प्राप्त होगी दोनों पार्टियों को। क्योंकि सभी को मालूम है कि ये केस जो है सात से आठ महीने से चल रहे हैं, लॉन्ग प्रोसेस गोइंग ऑन है, इसलिए इसको सुरक्षित रखा गया, रिजर्व रखा गया। क्योंकि जज साहब के दोनों पक्षों के दोनों पक्षों के पार्टी जो हैं उनके जो भी बहस के दौरान बातें हुई सभी आर्गूमेंट को उन्होंने टाइप कर लिया और उस टाइप के दौरान आपको मालूम होता है कि जज साहब घर पे जाकर और उसको मिलान करते हैं, उनके पास जो कॉपी होगा उस कॉपी के दौरान मिलान कर कर रहे होंगे। स्टेनो साहब द्वारा टाइप किए हुए आर्गूमेंट के दौरान जो भी शब्द होंगे उसको वो मैच करेंगे और मैच के दौरान वो देखेंगे कि जो भी आर्गूमेंट हुए हैं कि वो संवैधानिक धारा, अनुच्छेद, सीआरपीसी, आईपीसी के सेक्शन के दौरान क्या उसके अकॉर्डिंग है, अकॉर्डिंग होगा तो मान्य होगा, अकॉर्डिंग नहीं होगा तो वो ओवररूल करेंगे। क्योंकि जो भी आर्गूमेंट होता है उस दौरान जज को तो कानून मालूम होते हैं, लेकिन जज भी जो होते हैं उनको सारे सेक्शन दिमाग में नहीं होते हैं, इसलिए घर जाकर इसको मैच करते हैं और इसलिए केस को इस कंडीशन में रिजर्व किया जाता है, इसलिए केस को रिजर्व कर लेते हैं और इस तरह जजमेंट की कॉपी दोनों पार्टियों को मिल जाती है। दोस्तों आपको मालूम होगा कि कई कई केसों में सात से आठ महीने लग जाते हैं। तो उस केस के दौरान उसको लिखने में जज की जो कॉपी होती है, जो कॉपी पर लिखा जाता है, कम से कम सात से आठ महीनों के केस की जो बहस होती है वो तो छोटी मोटी नहीं, एक पेज दो पेज तो नहीं होगी, किसी किसी में सौ पेज होते हैं, किसी में दो सौ पेज होते हैं, और कोई case long process going on होता है तो उसमें एक हज़ार पेज भी लिखना होता है। तो इस पेज को लिखने के लिए कम से कम समय लगता है, जज को समय चाहिए होता है लिखने के लिए। जिस दिन वो लिख लेते हैं उस दिन वो नेक्स्ट डे पे हियरिंग कर देते हैं। अब देखिए, कुछ लोगों को समस्या यहाँ पर है कि क्या जो 2018 नियमावली के तहत जज साहब ने फैसला सुनाया है, क्या उसे वो पलटवार कर सकते हैं? छोटे रीजन में समझिए, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट यानी सिविल कोर्ट जो होता है, सिविल कोर्ट फैसला जो भी जजमेंट दिया है उसको पलटने के लिए अगर वो सिविल कोर्ट से ऊपर जाते हैं हाई कोर्ट में, तो वहाँ पर क्या करेंगे, वो रीजन देते हैं, रीजन कि हम इस रीजन दे, अपना एक स्ट्रॉन्ग रीजन देंगे। अगर केस को पलटना चाहते हैं यानी फैसला को पलटना चाहते हैं, यानी जो फैसला उन्होंने सुना दिया है और उसमें संशोधन करना चाहते हैं, यानी कि उन्होंने 2018 नियमावली की बात किया है, काउंसलिंग बेसिस पे बात किया है, अगर वो केस को यहाँ पर पलटना चाहते हैं तो जज को यहाँ पर स्ट्रॉन्ग रीजन देना होगा, स्ट्रॉन्ग, काफ़ी स्ट्रॉन्ग रीजन देना होगा कि हाँ ये इस मुद्दे के तहत, इस रीजन के तहत मैं इसमें संशोधन कर रहा हूँ और एग्जाम बेसिस पर ये ये होगा, ऐसा होता है। चूँकि आपने देखा होगा फिल्मों में कि तमाम सबूतों और गवाहों के मद्देनज़र रखते हुए अदालत इस मुद्दे पर पहुँची है कि ये ये फैसला है अभी तुरंत सुना दिया जाता है, लेकिन वो फिल्म है दोस्तों, ठीक है, वो रियल लाइफ है और रियल लाइफ में ऐसा नहीं होता है। रियल लाइफ में एक दिन में जजमेंट नहीं सुनाया जाता है, क्योंकि संविधान है और संवैधानिक प्रक्रिया केस रिजर्व में किसी भी केस को जब रिजर्व किया जाता है तो उसमें 100 पेज, 200 पेज या किसी किसी में 1000 पेज हाथ से लिखने पड़ते हैं, ठीक है। 100 पेज को लिखने में समय लगता है। 100 पेज चूँकि आपको मालूम है कि 10 बजे से लेकर 4 बजे तक बहुत सारे केसेस या 8 बजे तक 9 भी बज जाते हैं कई कई अदालतों में, तो उसके बावजूद भी जज को घर पे जाकर ये सब केसेस को लिखना पड़ता है और इस दौरान इस केस को फैसला सुनाने में उन्हें समय लगता है। इसलिए 10 दिन भी लग सकता है, मिनिमम 2 हफ्ते लगते हैं और मैक्सिमम 6 महीने का समय लगता है, ठीक। तो 100 पेज अगर लिखना होगा, चूँकि 7-8 महीने, तो मुझे लगता है कि 100 से, चूँकि 69 पेज का पहले जो जजमेंट हुआ है वो 69 पेज का है, तो यहाँ पर स्ट्रॉन्ग एविडेंस, स्ट्रॉन्ग रीजन देना होगा जज साहब को, तो सौ से डेढ़ सौ पेज तो जाएगा ही लिखने के लिए, तो लिखने में सौ से सौ से डेढ़ सौ पेज लिखने में समय लगेगा, ठीक है, क्योंकि धारा और सेक्शन के अंतर्गत लिखना पड़ता है, रीजन भी देना पड़ता है, तो उस रीजन के तहत उनको लिखने में समय लगता होगा। लग रहा होगा, मुझे लगता है कभी वो लिख रहे होंगे और लिख रहे होंगे तो पूरा हो जाएगा तो फिर जजमेंट आ जाएगा। क्योंकि पहले जो जजमेंट सुनाया गया है और अभी के जजमेंट मतलब वर्तमान हिसाब से देखते हुए जजमेंट जो सुनाना है उसमें क्या सरकमस्टेंसेस होने चाहिए उसको भी मद्देनज़र रखना पड़ता है जज साहब को, और ये सब जज साहब को एनालाइज एनालाइज करना पड़ता है सेक्शन के अंतर्गत कि हाँ ये अकॉर्डिंग है या नहीं। क्योंकि कॉन्टैक्ट बेसिस वालों ने भी अपने केस को जीतने के लिए उन्होंने स्ट्रॉन्ग एविडेंस लगाया ताकि उनका केस और मजबूत हो जाए, और ठीक उसी तरह जो CBT क्वालीफाई यानी एग्ज़ाम बेसिस वाले हैं उन लोगों ने भी अपने केस को मजबूत करने के लिए अपना अपना स्ट्रॉन्ग एविडेंस लगाया है ताकि उनका भी केस मजबूत हो जाए। ठीक, चूँकि हाई कोर्ट ने पहले क्या जजमेंट देखकर सुनाया है और अभी के जज साहब जो केस को रिजर्व किए हैं अभी वो फैसलाएं सुनाने वाले हैं, तो अभी क्या सरकमस्टेंसेस को देखकर जजमेंट सुनाएंगे। अगर ऐसा चेंज करते हैं, संशोधन करते हैं, तो उनको यहाँ पर एक एविडेंस स्ट्रॉन्ग रीजन देना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि हाई कोर्ट का बात है और हाई कोर्ट में सिंगल बेंच की बात हुई है, तो सिंगल बेंच की बात हुई है तो सिंगल बेंच के जब डबल बेंच के जज बैठेंगे वहाँ पर, तो उनको वहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग रीजन देना होगा कि हाँ ये रीजन के तहत हम एग्जाम बेसिस के पक्ष में फैसला सुनाए हैं। चूँकि अगर यही मैटर हाई कोर्ट का मैटर अगर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर रहता यानी सिविल कोर्ट में रहता, तो देखिए इतिहास पिछले केस को भी देखिए, अब बहुत सारे ऐसे केसेस हैं, उदाहरण स्वरूप आप देख सकते हैं जाकर स्टडी करेंगे तो, चूँकि हाई कोर्ट के फैसले को सिविल कोर्ट या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कभी भी ओवर रिएक्ट नहीं करती है, ठीक, कभी उसके खिलाफ नहीं जाती है। लेकिन हाँ सिविल कोर्ट अपने ही फैसले को बदलने के लिए सिंगल बेंच के जज हो, डबल बेंच के जज में जाते हैं तो उसमें उसको पलटवार करने के लिए उन्हें स्ट्रॉन्ग रीजन देना पड़ता है। ठीक उसी तरह हाई कोर्ट के जो जजमेंट जो आया है सिंगल बेंच के थ्रू, तो डबल बेंच की जो यहाँ पर नेक्स्ट डेट पे जो हेयरिंग होगा लिखित तौर पे होगा, तो वहाँ पर जो भी जज साहब फैसला सुनाएंगे लिखित रूप से सुनाएंगे और दोनों पार्टियों को एक कॉपी मिलेगा, तो वहाँ पर देखिएगा एक रीजन दिए होंगे, रीजन दिए होंगे, रीजन मिलेगा किस रीजन के बदौलत इनका 2018 नियमावली के तहत हो रहा है या एग्जाम बेसिस का तहत हो रहा है, तो एग्जाम बेसिस वालों को ज्वाइनिंग लेटर मिलेगा, वहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग रीजन देंगे आपको। और ये सब सारी केसेस को स्टडी करने के बाद जज साहब देखेंगे कि हाँ यह सेक्शन के द्वारा है, ठीक सेक्शन के द्वारा है, तो किसी न किसी के पक्ष में फैसला चली जाएंगे। और बात आता है कि किसका होना चाहिए।
या CBT क्वालीफाई का होना चाहिए, या कॉन्टैक्ट बेसिस वाले का होना चाहिए। ये कहना बहुत मुश्किल है क्योंकि दोनों ने अपना अपना एविडेंस जो दिया है काफ़ी स्ट्रांग है। अभी भी देखिए मालूम नहीं चल रहा है, ठीक है, कुछ कहना बहुत ही मुश्किल है कि किसके पक्ष में फैसला आया जाएगा, ये जज साहब के ऊपर डिपेंड करेगा, क्योंकि काफ़ी स्ट्रांग रीजन देना पड़ेगा। कौन से सेक्शन के अंतर्गत वो देंगे वो वही जानते हैं। और बस तीन से चार दिनों की बात है और ये तीन से चार दिनों में फैसला आ जाएगा, क्योंकि मालूम है कि अब कुछ भी इसमें अब नहीं हो सकता है। यानी जो भी एविडेंस था, जो भी साक्ष्य थे, वह सब लगभग पेश कर दिया गया है दोनों पार्टियों के तरफ से। और दोनों पार्टियों के तरफ से जब पेश कर दिया गया है, दलीलें सुनी जा चुकी है, रिजर्व कर दिया गया है, तो बस अब इंतज़ार करने की ज़रूरत है चार से पाँच दिनों के अंदर। दो हफ्ते के बाद बोला था मैंने, तो यानी एक हफ्ते और लगभग पाँच से सात दिन और लगेंगे, ठीक है, यानी दस से चौदह दिन, दस से चौदह दिन, दस से पंद्रह दिन लगते हैं, दो हफ्ते लगते हैं, उस प्रक्रिया में रिजल्ट मिल जाएगा। बहुत लोगों को ये होगा कि अगर फैसला यहाँ पर अगर कुछ होता है, चेंज होता है, चेंज होता है तो आप ओवर रिएक्ट कर सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आप जा सकते हैं, क्योंकि आज़ादी है सबको। जितना स्वतंत्रता कॉन्टैक्ट बेसिस को है उतना ही स्वतंत्रता CBT क्वालीफाई यानी दोनों पक्षों को है। स्वतंत्रता देखिए सबको समान रूप से है। भारत में रहने वाले सभी व्यक्तियों के पास जो स्वतंत्रता हमारे पास है वो स्वतंत्रता आपके पास भी है। तो आप इसको ओवर रिएक्ट करने के लिए अगर यहाँ पर कोई भी किसी के साथ भी अनुचित फैसलाएं होती है तो आप सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं और सुप्रीम कोर्ट ओवर रिएक्ट कर सकता है हाई कोर्ट के फैसला को। लेकिन हाँ, सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो होगा वो अंतिम फैसला होगा और वहाँ पर ओवर रिएक्ट करने के लिए भी वहाँ भी उनको स्ट्रॉन्ग रीजन देना होगा। रीजन कोई भी फैसला है जब सिंगल बेंच के जज में सुनाई जाती है दोस्तों, तो वहाँ पर फैसलाएं जब पलटना होता है, पलटवार करना होता है, तो वहाँ पर रीजन देना ही पड़ेगा। और वो रीजन आपको साफ तौर पर उस कॉपी के माध्यम से मिल जाएगा आपको कि हाँ इस रीजन के तहत जा सकते हैं आप, हाँ ये रीजन है, इस रीजन के बदौलत हम CBT एग्जाम का दिए हैं या 2018 नियमावली की बात करते हैं। तो देखिए क्या होता है, चूँकि मामला काफ़ी पेचीदा है तो हो सकता है कुछ अच्छा ही होगा। और एक और चीज़ इसमें देखिए, कॉन्टैक्ट बेसिस वाले जो हैं वो सोच रहे हैं क्या कि उनको हटा दिया जाएगा जो फेल हो गए हैं, तो ये दिमाग से निकाल दीजिए। जो लोग एग्ज़ाम में फेल हो गए हैं, जो कॉन्टैक्ट पर कार्यरत हैं, आपको नहीं हटाया जाएगा, ठीक है। आ, कुछ दिन पहले ही एक लेटर निकला था स्वास्थ्य विभाग के तरफ से कि जो लोग कार्यरत हैं उनको यानी साठ साल तक ही कार्यरत रहेंगे आप। यही है कि उसमें आपको सैलरियाँ कम मिलेगा, लेकिन यह है कि इसमें आप पास कर जाते हैं कॉन्टैक्ट बेसिस पर रहते हुए भी, तो आपको थोड़े से इसमें सैलरी ज़्यादा है, बाकी प्रोसेस तो सेम वही है।
अब देखिए क्या होता है, इंतज़ार करना है आप लोग को एक हफ्ते के अंदर। अब समझ गए होंगे कि क्या क्या जो प्रोसेस थे इसके मुताबिक। अब देखिए कोई अनुमान नहीं लगा सकता है दोस्तों, इतना बोल सकते हैं कि हाँ थोड़ा इधर थोड़ा इधर उधर हो सकता है, लेकिन पूरी तरह ये कहना बहुत ही मुश्किल है कि किसके पक्ष में फैसला जा सकता है। ऐसे मुख से तो कोई भी ऐसे आए तो कुछ भी बोल देगा कि हाँ कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के भी पक्ष में जा सकता है या सीबीटी क्वालिफाई के भी पक्ष में जा सकता है, लेकिन जा सकता है किसी न किसी एक के पक्ष में तो जाएगा ही, बशर्ते कि अब एविडेंस है, कानून है और अदालत है, अदालत का बात अंतिम होता है, तो इंतज़ार कीजिए। सबको ही डरा हुआ है, ठीक है ना, जो कॉन्टैक्ट बेसिस है वो भी और जो सीबीटी क्वालिफाई हैं वो भी, सबके मन में वही है कहीं ना कहीं। तो बस अब इंतज़ार है, एक एक दिन सबको लग रहा होगा भारी, इसलिए अब इंतज़ार ही कीजिए दोस्तों। नियम के मुताबिक जो भी बहस हुए थे उसमें देख लीजिए क्या होते हैं। और जिनका देख लीजिए दोस्तों, और जिनका इस बार सिलेक्शन नहीं होता है तो आपको मालूम है कि इस बार गजट जो पेश हुआ है उस गजट में ये अनाउंस कर दिया गया है कि आगे जो भी एग्ज़ाम होंगे, जो भी एग्ज़ाम होने की संभावना है, जो भी बहाली आएगी नई, A N M, G N M, lab technician, O T assistant, सबका वो सबको एक गजट के रूप में तैयार कर कर एक नए एग्ज़ाम सीरीज से लिया जाएगा। तो आप अगर यहाँ पर जिनका नहीं होता है किसी कारणवश या कॉन्टैक्ट बेसिस हैं या जो सीबीटी क्वालिफाई हैं, उनको हतोत्साहित हतोत्साहित नहीं होना है। आप आगे भी तैयारी करेंगे, मन छोटा नहीं करेंगे, क्योंकि मामला तो कोर्ट में है और केस रिजर्व हो चुका है, तो इस इस महीने तक ही यानी 29 अप्रैल या 30 अप्रैल तक, 30 अप्रैल तक इसका फैसला क्लियर हो जाएगा। और उसके बाद आपको मालूम है कि मई में, मई से जून तक नई सरकार बन जाएगी सेंट्रल गवर्नमेंट की, तो सबको एक अपना बजट अच्छा से शेड्यूल का तैयार हो जाएगा, तो उसके अकॉर्डिंग जो भी होगा बहाली का प्रक्रिया है, बहाली का कैलेंडर वो सब जारी कर दिया गया। वैसे कुछ कुछ चीज़ों का जारी कर दिया गया है, तो उसके अकॉर्डिंग आप अपना तैयारी कर सकते हैं। BPSC ने तो अपना जारी कर दिया है, उसी तरह btsc भी करेगा, ठीक है। btsc instructor की बात करें तो btsc instructor का भी आपको मालूम है कि सात मई को डेट है, नेक्स्ट हियरिंग सात मई को है। तो देखिए हम लोग तो अभी फंसे हुए हैं, हम लोग का अभी तो केस रिजर्व नहीं हुआ है, अगर केस रिजर्व हो जाएगा तो उस कंडीशन में भी कुछ अच्छा हो सकता है। तो चलिए यही अपडेट है। टेक केयर, बाय बाय, अपना ख्याल रखें और मन छोटा ना करे, जो भी होगा अच्छा ही होगा, चाहे वो कॉन्टैक्ट बेसिस हो चाहे वो सीबीटी क्वालिफाई हो, ठीक होगा तो दोनों लोगों के साथ अच्छा ही होगा।